तो ये रहा आपके class 10 SST के BOARD EXAM का पेपर। सो फ्रेंड्स देखो, इस वीडियो में हम एसएसटी के BOARD EXAM के पेपर का पूरा एनालिसिस करने वाले हैं जो मैंने दिया था। सो फ्रेंड्स आप जानते हो कि सीबीएसई पीवाईक्यूज के लिए कितना जाना जाता है, अपने BOARD EXAM के पेपर में वो कितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में ये मेरा BOARD EXAM का पेपर है, इसका हम पूरा एनालिसिस करेंगे, कैसे क्वेश्चन आते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, कितने लाइन्स में हमें आंसर करना होता है, एंड हम सारे जितने भी आपके डाउट्स हैं पेपर से रिलेटेड वो भी क्लियर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो ये पेपर मैंने दिया था। देखो सबसे पहले कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शंस हैं जो आप रीड कर सकते हो। हम आते हैं डायरेक्ट क्वेश्चंस पे, सबसे पहले आ जाते हैं। देखो सेक्शन ए में है टोटल 20 क्वेश्चंस, 1 से लेकर 20 एमसीक्यूज है, 1 मार्कर, क्लियर हो गया। सेक्शन बी में 21 से 24 वेरी शॉर्ट, 2 मार्क्स के क्वेश्चन। सेक्शन सी में 25 से 29, यानी कि आपके कितने क्वेश्चन हो गए, आपके 5 क्वेश्चन हो गए, 25, 26, 27, 28 एंड 29, ये आपके 3 मार्कर क्वेश्चन। सेक्शन डी में 4 क्वेश्चन है 5 मार्क्स के। सेक्शन ई है आपका, आप जानते हो it is the case based question. SST में एक एक्स्ट्रा सेक्शन होता है विच इज सेक्शन एफ, जिसमें क्या होते हैं आपके मैप बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, वो भी हम देखने वाले हैं, उसकी भी ट्रिक मैं आपको बताऊंगा। हम सीधा आते हैं अपने पहले क्वेश्चंस पे। देखो इस सेक्शन ए आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का। अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये बिल्कुल आपके 10-10 सेकंड में होंगे अगर आपको आता होगा। अगर नहीं आता है तो टाइम वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि इसमें या देखो मैथ्स तो है नहीं कि आप सॉल्व करोगे, फॉर्मूला लगाओगे तो आपका आंसर कैसे तैसे निकल जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर आंसर क्लियर कट फैक्ट पूछा है, आता होगा तो सेकंडों में हो जाएगा, वरना आपको वो नहीं आएगा, आप तुक्का मार के आगे बढ़ोगे। तो आपको क्या करना है, कोई नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, तो कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं करना, छोड़ना नहीं है, सारे अटेम्प्ट करने हैं, तभी ऊपर लिखा भी हुआ है ऑल क्वेश्चंस आर कंपल्सरी, ठीक है। बाकी आगे जो इंटरनल चॉइस है उसके बारे में मैं आपको आगे बताता चलूंगा, ठीक है। पहला question, arrange the following chronological order. तो ऐसे नए टाइप के क्वेश्चन आ गए। पहले सीबीएसई ऐसे क्वेश्चन अगर आप देखो 2016-17 में नहीं पूछता था, अब क्रोनोलॉजिकल के क्वेश्चन आते हैं। अब ये इवेंट्स है। सबसे पहले क्या हुआ, नेपोलियन के वॉर हुए थे 1910 से नाइनटीन, सॉरी, 1810 से 1815 की इस टाइम पीरियड में। ट्रीटी ऑफ वियना साइन हुई थी कब, 1815 में। उसके बाद ग्रीक स्ट्रगल हुआ था, उसके बाद स्लैव नेशनलिज्म। तो ये I guess पहले से ही क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाया हुआ है, चांस है हर टाइम ऐसा ना हो। तो इसका आंसर हो जाएगा first, second, third, fourth, option B. तो ऐसे आप कोई 1 मार्क का क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। अब हिंदी में भी दिया है, इंग्लिश में भी दिया है, आप अपने मीडियम के हिसाब से अटेम्प्ट करना। अब देखो ये जैसे क्वेश्चन पूछ लिया, there are 3 important development that greatly shrank the pre modern world, बिल्कुल सही बात है। Identify the incorrect one of the following option, the flow of trade, flow of labour, flow of capital, flow of technology. तो इसका आंसर हो जाएगा फ्लो ऑफ टेक्नोलॉजी, यानी कि हमने तीन फ्लो पढ़े थे चैप्टर में, ये ऑड वन आउट है, ये इसका आंसर हो गया। Who among the following improve the steam engine. अब देख लो क्वेश्चंस का लेवल क्या है। अब आपने अपने प्री BORD EXAM दिए, मैं आपको इस वीडियो के हिसाब से क्या बताना चाहता हूँ कि देखो आपने एसएसटी के कितने पेपर्स दिए होंगे, प्री बोर्ड दिया होगा, सेकंड प्री बोर्ड दिया होगा, हाफ ईयरली दिया होगा, तो उसमें क्वेश्चन का लेवल आपको पक्का डिफिकल्ट लगा होगा, क्योंकि मैंने खुद अपने प्री बोर्ड दिए थे एंड आप ट्रस्ट करो बहुत मुश्किल लगे थे एंड मेरे मार्क्स कम आए थे, जबकि BORD EXAM के पेपर में मेरे 94 मार्क्स आए। ये कैसे होता है? कोई जादू तो नहीं होता, आपकी पढ़ाई उतनी होती है, जो दूसरा प्री बोर्ड होता है और BORD EXAM का पेपर होता है उसमें कम ही गैप होता है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि देखो कितने easy question, one marker question आपको दिए हुए हैं। अब सेकंड तो मैंने अटेम्प्ट कर सकते हो, इसका आंसर जेम्स वॉट हो गया। Which one of the following is an example of ferrous metal, तो इसका आंसर हो गया nickel. And match the column आपको मैच करना है, तो आप देख रहे हो कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं जिसमें आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, वरना बहुत ही ईजी क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिए हुए हैं। अब आप कोई सा क्वेश्चन देख लो, which of the following country has better rank in human development index, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसका आंसर हो जाएगा इंडिया। आगे बढ़ जाए, चलो ये हिंदी में दिया हुआ है। नेक्स्ट पेज आपका ये, which one of the following sector contribute highest in the GDP of India, इसका आंसर क्या हो जाएगा, प्राइमरी हो जाएगा। अब देखो जितने भी चैप्टर्स हैं, ठीक है, जितने भी इकोनॉमिक्स के, सिविक्स के, हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, सारे चैप्टर्स के वन शॉट लेक्चर, सारों के नोट्स, मैप का वीडियो, सारा कुछ चैनल पे अपलोडेड है। और जैसे जैसे पेपर पास आएँगे हम लाइव सेशन करने वाले हैं और लाइव ही हम पूरे सब्जेक्ट यानी कि एक लाइव सेशन में पूरी हिस्ट्री हम पूरी खत्म कर देंगे। तो उन वीडियोस का वेट करना। बाकी इस वीडियो से ये समझो कि QUESTION PAPER इतना हार्ड नहीं आएगा अगर आप मेहनत करोगे कंसिस्टेंटली, ठीक है। तो देखो why, why did the Indian government liberalize trade regulation? भाई 1991 के टाइम में इंडिया में लिबरलाइजेशन आया था। रीजन क्या था इसका? सिंपल सा रीजन था, government wanted foreign exchange equivalent to Indian currency. अब ये देख लो, maintain good relation with western countries नहीं, wanted Indian producers, producers to compete in the world market, yes. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सारे क्वेश्चन हमने डिस्कस करे हुए हैं, ये आप देख लो, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको यहाँ पे अटेम्प्ट करने हैं। एंड ये आप देख लो सारे डेटा बेस्ड भी, आप डेटा बेस्ड क्वेश्चन भी हैं और कुछ है जो आप 10-10 सेकंड में अटेम्प्ट कर दोगे। अब इसमें आप देख लो how much is the net absence ratio, थोड़ा क्वेश्चन को घुमा दिया। अब यहाँ पे हरियाणा का पूछा है नेट एब्सेंस रेशियो। अब प्रेजेंस रेशियो क्या है, हरियाणा में जाओ, अब यहाँ पे देखो नेट अटेंडेंस रेशियो क्या है, 61 है। अब एब्सेंस रेशियो क्या होगा, फोर्टी, हंड्रेड में से 61 को माइनस कर दो, एब्सेंस रेशियो हो जाएगा। ये तो प्रेजेंट है ना 61, तो 100 माइनस 61 कितना हो जाएगा, it will be 39, option number A. तो ऐसे थोड़ा सा दिमाग लगाना है, कुछ मुश्किल था नहीं था, ऐसे आगे बढ़ जाओ। अब ये जो QUESTION PAPER है इसकी पीडीएफ और इसकी सोल्यूशन की पीडीएफ मैं दोनों ही अटैच करूंगा। सोल्यूशन नहीं देखने, पहले खुद QUESTION PAPER सॉल्व करोगे फिर आंसर मैच करोगे, ठीक है, जैसे हमने मैथ्स में किया था। एंड फिर आपको बताना कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी मैं और सोल्यूशन इसमें डिस्कस नहीं करने वाला, पीडीएफ आपको नीचे मिल जाएगी, उसमें से इसे सॉल्व करो और कॉन्फिडेंस अपने अंदर, आपके अंदर अपने आप आ जाएगा कि आपने सीबीएसई का पिछले साल का QUESTION PAPER सॉल्व किया है। अब जितना फेमिलियर हो गए ना उसके साथ उतना ही अच्छा होगा, ठीक है। डर हमें कब लगता है? जब हमें पता नहीं होता कि QUESTION PAPER आने कैसे वाला है, किस टाइप के क्वेश्चन होंगे, डिफिकल्टी कैसी रहेगी। अब सेक्शन बी आ गया, ये क्या आपके दो मार्क्स के क्वेश्चन है। इसमें देखो पहले में चॉइस आ चुकी है, explain any two methods that were used by the Europeans for recruitment of indentured labours. तो एक तो आपका जो फोर्स लेबर था और फिर उन्होंने क्या किया था, उनके कैटल्स को मार दिया था, तो ऐसे फिर उनको फोर्स्ड इंडेंचर्ड लेबर में वो लेके गए थे। या फिर स्मॉल पॉक्स का क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लिया गया कि कैसे small pox as a most powerful weapon की वो जब लाए थे वहाँ पे तो लोगों के अंदर स्मॉल पॉक्स की इम्यूनिटी नहीं थी, जिस वजह से उन्होंने उस लैंड पे कॉन्कर किया था, यानी कि विदाउट एनी वेपन्स एक डिजीज की हेल्प से उन्होंने स्पेनिश लोगों ने कॉन्क्रेस्ट किया था, ठीक है। Agriculture and industry move hand in hand, again a very practical and logical question. Different person can have different developmental goal, support the statement with an example. ये सारे क्वेश्चन ना हमने खुद आपको करवाए हुए हैं। आपको ये क्वेश्चन कहाँ मिलेंगे? हमने अपनी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चालू करी थी एसएसटी की, उसमें सारे क्वेश्चन आपको यूँ के यूँ मिल जाएँगे। एंड मेरे को तो ऐसा लग रहा है दस दस बार मैंने क्वेश्चन पढ़ लिया क्योंकि आपको हमने करवाए हुए हैं ये सेम टू सेम क्वेश्चन, ठीक है। Women face discrimination in various ways in our society, explain any two ways. यार ये तो अगर आपने चैप्टर ना भी पढ़ा हो ना, बेसिक जनरल नॉलेज से आप आंसर लिख दोगे, तो आप खुद देख लो। सेक्शन सी है तीन मार्क्स का, idea of national unity in the early nineteen century Europe were closely allied to the ideology of liberalism, यानी कि सबको equal rights, equal voting rights सब मिलना चाहिए। Explain any three institutional reforms taken for the development of Indian agriculture, या फिर how is the information technology connected with globalisation. तो क्वेश्चन आपको कुछ ऐसा लग रहा है, मैंने जैसे जब मैंने सैम्पल पेपर देखा था सीबीएसई का अपने टाइम पे, उसमें पैराग्राफ की फॉर्म में क्वेश्चन थे, लिटरली जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर थे उसमें पैराग्राफ लिखा हुआ था, क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। प्रैक्टिस पेपर में देख लो वो और मुश्किल है। तो अब आप देख लो असली BOARD EXAM पेपर कैसा आने वाला है। तो इसीलिए analyse the need of political parties, ये सारे अपने अपने प्री बोर्ड में भी दिए होंगे same to same question political parties वाला। Why is tertiary sector becoming important in India, importance बतानी है, तीनों के आपको याद करके चलनी है। सारे क्वेश्चन हमने आपको करवाए भी हुए हैं, इसमें आपको चॉइस दी हुई है, हर एक सेक्शन में चॉइस आपको वन वन दी गई है, ठीक है। ऐसी सेक्शन डी है, ये आपके चार कितने क्वेश्चन है, वन टू थ्री एंड ये हो गया आपका फोर, चार क्वेश्चन है, पाँच मार्क्स के हैं, सारों में चॉइस दी गई है ए टू जेड में। इसमें भी चॉइस, इसमें भी चॉइस, इसमें भी चॉइस, जो आपको लगे इजी है वो अटेम्प्ट करो। उसके पॉइंट्स ना पहले रफ में बना लो दोनों के, अगर जिसके छः, अब देखो पाँच मार्क्स में कितने पॉइंट लिखने हैं, minimum six to seven points लिखने हैं, एक पॉइंट में टू या टू पॉइंट फाइव लाइन्स होनी चाहिए, इतना आपको रखना है। तो देख लो किसमें पॉइंट्स आपके ज़्यादा बन रहे हैं, अगर आपको जोन सा लगे इसमें आप ज़्यादा लिख पाओगे तो वो आपको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। पाइपलाइन नेटवर्क वाला क्वेश्चन आ गया ये आपका ज्योग्राफी में से, how have physical and economic factors influence the distribution pattern of Indian railway network, तो आपको जोन सा लगे आप वो अटेम्प्ट कर सकते हो। सेक्शन ई है, ये आपका केस बेस्ड क्वेश्चन है, न्यूज़पेपर वाला है आई गेस ये आपका प्रिंट कल्चर में से आपका केस बेस्ड आ चुका है, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है। क्वेश्चंस आपको दे दिए, तीन क्वेश्चन दिए, explain the main reason of publishing newspaper by Krishna ji, ये आपको कहाँ मिलेगा, अब इसके अंदर ही आंसर है, ठीक है। मैथ्स में क्या होता है, आपको क्वेश्चन केस बेस्ड का कुछ उसमें होता है कि आपको सीधा क्वेश्चन रीड करो, फॉर्मूला लगाओ, आंसर निकालो, लेकिन इसमें आपको सारे आंसर इंग्लिश की तरह ऊपर ही मिलेंगे और आपको यूं के यूं यहाँ पे लिख देना है, तो कुछ भी टेंशन की बात है नहीं, ठीक है। ये हो गया। बाकी ये क्वेश्चन भी सेम है, सारे आपको पैसेज में मिलेंगे मोस्ट प्रोबेबली, वरना अगर कोई पैसेज में नहीं होगा तो वो आपके बुक में से होगा, एनसीईआरटी में से होगा, इजी सा क्वेश्चन, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली जो थर्ड क्वेश्चन होते हैं, जैसे mention any two methods adopted by ancient India for water conservation, ये इसमें नहीं मिला तो आपने पढ़ा हुआ एनसीईआरटी में, ठीक है। पांच तरीके आपने पढ़े थे, उनमें से कोई दो लिख दो, ठीक है, ऐसा हो गया। एंड ये आपका फिर मैप ये हो गया। एक और आपकी केस स्टडी है, ये आपको करना है। उसके बाद आ जाते हैं हम सेक्शन एफ पे। ये है आपका देखो विजुअल इंपेयर्ड के लिए, इसको आपको अटेम्प्ट नहीं करना। मेरे टाइम पे काफ़ी फ्रेंड्स ने गलती कर दी थी, विजुअल इंपेयर्ड वाले क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिए थे, ये आपको इनको अटेम्प्ट नहीं करना, गलती नहीं करनी, ठीक है। आ जाओ सेक्शन एफ है। अब इसमें देखो क्या क्या क्वेश्चंस है। इसमें ऊपर पहले देखो मार्क करा हुआ है, ये ए है, ये बी है। अब ए का क्वेश्चन पढ़ो, बस आपको नाम पहचानना है, ठीक है। लोकेशन आपको ऑलरेडी दे दी है, अब ए वाला क्वेश्चन आपको पढ़ना है। आ जाओ। सो ये क्वेश्चन कहाँ पे देखो, ये आपका मैप दे दिया एंड क्वेश्चन आई गेस ऊपर है, हाँ तो देखो अब ये है attempt any five, name the place where the session of Indian National Congress was held in December 1920। तो इसका आंसर आपको करना है, ठीक है। बताइए देते चलो मैप का तो नागपुर होगा इसका answer. Name the place where Mahatma Gandhi started Satyagraha, सबसे पहले कहाँ किया था, चंपारण बिहार में, ठीक है, जब वो आए थे अफ्रीका से। Name the state where Narora nuclear plant is located, तो इसका आंसर हो जाएगा UP. Name the state where Tehri dam, Tehri dam तो फेमस है, उत्तराखंड में है ये। And name the state where Mumbai software technology park is located, Mumbai कहां में है, कहां पे है, महाराष्ट्र, इसका आंसर हो गया। Name the state where Haldia sea port is located, इसका आंसर हो जाएगा आपका वेस्ट बंगाल। तो यार यहां से हमने मैप भी कंप्लीट कर लिया है। अब इस वीडियो का एम यही था कि आप QUESTION PAPER से फेमिलियर हो ज़्यादा से ज़्यादा, बाकी आपके सैम्पल QUESTION PAPER और ये पेपर का सोल्यूशन आपको खुद करना है एंड मैच करना कितने मार्क्स आपके आएंगे, ठीक है। बाकी और पेपर्स हम सॉल्व करवाएंगे, पीवाईक्यू की सीरीज आने वाली है, तो जस्ट स्टे कनेक्टेड, सब्सक्राइब कर लो, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो वीडियो को। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आपको और क्या क्या वीडियोस चाहिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, आपके लिए और वीडियोस हम लाएंगे। That's all for this video, thank you so much.